ओम शांति। आज 18 जनवरी 2023 है और आज के दिन सभी ब्राह्मण कुलभूषण बच्चे प्यारे ब्रह्मा बाबा, जो कि इस बेहद विश्व की माँ है, निराकार के साकार माध्यम है, निराकारी, निर्विकारी, निरअहंकारी इस मूल मंत्र का स्वरूप है, उनको याद करके उनकी स्मृति में स्वयं को उनके गुणों से निहाल करके आज का सारा दिन हम तपस्या में लगा रहे हैं। ये तपस्या ब्रह्मा बाबा के पूरे जीवन की तपस्या को दर्शाती है। कैसे उन्होंने अपने पूरे जीवन में ही किन किन बातों पर ध्यान रखा, कैसे स्वराज्य अधिकारी बने, सबके दिलों पर राज्य करने वाले बने, तब आज अपने संपूर्ण नारायण स्थिति में स्थित है, फरिश्ता स्थिति में स्थित है। तो आइए ऐसा बनने के लिए जानते हैं आज के बाबा के Avyakt Ishare. साकार रूप में ब्रह्मा बाप समान फरिश्ता स्थिति का अनुभव करने के लिए मन की एकाग्रता पर अटेंशन दो। ऑर्डर से मन को चलाओ। मालिकपन के स्टेज की सीट पर भिन्न भिन्न श्रेष्ठ स्थितियों की सीट पर सेट रहो। मन में जब कोई कमजोर संकल्प उत्पन्न हो तो उसे वहां ही खत्म कर शक्तिशाली बनो। संकल्प रूपी फाउंडेशन को मजबूत बनाओ, तब अव्यक्त कशिश आएगी। जैसे साकार रूप से भी जब ब्रह्मा बाबा को देखते थे तो साकार में होते हुए भी बाबा के अंदर एक अव्यक्ति कशिश थी। महसूस होता था कि ये व्यक्ति इस लोक का नहीं है, ये कहाँ से आया। तो ऐसी अव्यक्ति कशिश बाबा में कैसे आई, ये बाबा का पुरुषार्थ था। कई बार बाबा कहते हैं मुरलियों में, गुड़ जाने गुड़ की गोथरी जाने। बाबा ने क्या पुरुषार्थ किया, इसका स्वरूप सबको समझ में आया, लेकिन उसका जो पुरुषार्थ की विधि थी वो कुछ नहीं समझी। वास्तव में हर क्षण बाबा का अपने ऊपर अटेंशन था। बाबा की डायरीज भरी हुई हैं मनन चिंतन से। रोज बाबा अपने कर्मेंद्रियों की, अपने मन की कचहरी लगाते थे। सारा दिन बच्चों की सेवा में समर्पित, शिव बाबा के रथ होकर के शिव बाबा को ही सारा समय, जीवन, तन, मन, धन सब समर्पित। उस बीच में भी इतना व्यस्त, इतनी जिम्मेदारियां, इतने बच्चे, इतनी सेवा होते हुए भी बाबा का जो पुरुषार्थ था वो अंदरूनी था। एकाग्रता में रहकर, अंतर्मुखी रहकर अपने आप पर अटेंशन हर पल बाबा ने दिया। तो यही शिक्षा आज बाबा भी हमें दे रहे हैं कि अपने ऊपर बाहर से भले कुछ भी कर रहे हों, लेकिन मन ही मन पूरा अटेंशन हो। मैं अपनी कर्मेंद्रियों की मालिक, मन की मालिक बनकर के हर कर्म करूं। तो ऐसे अंदरूनी पुरुषार्थ से बाहर की सेवा करते हुए भी हम ये प्रैक्टिस को बढ़ा सकते हैं और इस मालिकपन की स्थिति से ही श्रेष्ठ स्थितियों के आसन पर बैठें, स्वमान की सीट पर सदा बैठे रहें, मालिकपन की सीट पर सदा बैठे रहें, तो बाहर की सेवा भी साधन बन जाएगी, बाहर का हमारा कर्म व्यवहार संबंध भी साधन बन जाएगा अपने आप को कर्मातीत बनाने का। ओम शांति।